Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel SV study classes पर। तो कैसे हो आप सब और कैसी चल रही है आपकी स्टडी? आई होप आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और आपकी स्टडी भी शानदार चल रही होगी। तो my dear student, आज का ये वीडियो class 12 Physics का वीडियो होने वाला है। class 12 Physics के सात सबसे महत्वपूर्ण जो क्वेश्चंस हैं उनको आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चंस हैं बच्चों जो आपके board exam में हर साल आने वाले हैं, यानी कि ऐसे क्वेश्चन हैं जो अगर आप प्रीवियस ईयर कोई क्वेश्चन पेपर उठा के देखोगे ना तो वहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट सारे क्वेश्चंस जो हैं मिलने वाले हैं। तो इसीलिए सारे questions very most important questions हैं और अगर आप इन क्वेश्चंस को पढ़ लेते हो, समझ लेते हो, तैयार कर लेते हो ना, तो आपके board exam में क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, बस आपको तैयार करके जाना है। ठीक है बच्चों। और अगर आप लोग board exam 2000 की तैयारी प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हो, वाकई में दिल से मेहनत करना चाहते हो, तो आज का वीडियो आपके लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देख ही जाना। क्योंकि बच्चों जो क्वेश्चंस हैं पता नहीं लगता है कि कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन किस साल रख दिए जाएं, यानी कि महत्वपूर्ण तो हैं, आ भी सकते हैं, चांसेस नहीं भी आ सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं, हम कह सकते हैं कि नाइन्टी नाइन परसेंट चांस हैं कि क्वेश्चन इनमें से ही कोई एक आ सकता है। और एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, कुछ ने भी क्वेश्चन इस वीडियो से ही आ सकते हैं। तो आपको ध्यान रख के देखना है, बिल्कुल समझ के देखना है और हमें टारगेट बना के चलना है, हमें छोटा टारगेट नहीं बनाना है। हमें टारगेट बनाना है कि अब की बार हमें सिक्सटी फाइव प्लस मार्क्स करने हैं Physics के अंदर। Physics का पेपर आपको पता ही है कितने नंबर का आता है, सेवेंटी नंबर का, उसमें से हमें पैंसठ नंबर लाना है। कैसे लाना है उसके बारे में आपको मेहनत करनी पड़ेगी, कैसे करनी वो हम आपकी मेहनत करवाएंगे। तो आइए एक एक क्वेश्चन को हम बिल्कुल ध्यान से समझ लेते हैं और इत्मीनान से लिख लेते हैं। देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि वैद्युत द्विध्रुव क्या है, यानी कि जो वैद्युत द्विध्रुव होता है वो क्या होता है। क्वेश्चन आता है और हम लोग कई क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। वैद्युत द्विध्रुव की अच्छी स्थिति में आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं, निरक्षीय स्थिति में निकालते हैं, विभव निकालते हैं, लेकिन हमें यही नहीं अगर पता होगा कि वैद्युत द्विध्रुव ही क्या होता है तो हम कैसे उन चीज़ों को समझ पाएंगे, सिर्फ रट सकते हैं ना। तो हम आज के इस वीडियो में समझेंगे। देखिए क्या कह रहा है, पहले आप इसकी डिफिनेशन का समझिए। वह वैद्युत निकाय जिसमें दो बराबर परंतु विपरीत प्रकार के आवेश, विपरीत प्रकार के बिंदु आवेश एक दूसरे से बहुत कम दूरी पर रखे हों, वैद्युत द्विध्रुव कहलाता। समझिए, वह निकाय जिसमें दो बराबर, यानी कि मान लीजिए ये कोई पाँच कूलाम का आवेश है और ये भी कोई पाँच कूलाम का आवेश है, इस पर भी पाँच कूलाम आवेश है, इस पर भी पाँच कूलाम आवेश है, ये दो बिंदु है।
ठीक है, दो बराबर परंतु विपरीत प्रकार के बिंदु आवेश। अब विपरीत का मतलब एक माइनस होगा और एक प्लस होगा, क्योंकि विपरीत हो गए, एक दूसरे से बहुत कम दूरी पर रखे हों, वैद्युत द्विध्रुव कहलाएगा। अब अगर इसकी बीच की दूरी है ये वाली, ये दूरी अगर बहुत कम हो, बहुत कम हो, तब इसे हम क्या कहेंगे बच्चों, वैद्युत द्विध्रुव कहेंगे। और इन्हीं पर हम निकालते थे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इसको हम टू एल मानते थे, अपने पीछे हमने सिद्ध कराया था इन सारी चीज़ों को। ठीक है बच्चों, तो आपको ये परिभाषा याद रखनी है और ये परिभाषा एक या दो नंबर में पूछ ली जाती है, अति लघुत्तरीय क्वेश्चन में आ सकती है या लघुत्तरीय क्वेश्चन में आ सकती है, जो शॉर्ट लघुत्तरीय आते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए। जिस चीज़ों के बीच अंडरलाइन की गई है उनको आपको ध्यान से देख लेना है। वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा तथा मात्रक लिखिए। देखिए क्या है वह, देखिए वैद्युत फ्लक्स की पहले हम परिभाषा देखेंगे। वैद्युत क्षेत्र में स्थित, यानी कि कोई भी एक वैद्युत क्षेत्र है उसमें स्थित किसी वैद्युत क्षेत्र से अभिलंबवत दिशा में गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को वैद्युत फ्लक्स कहते हैं। यानी कि समझिए, कोई एक वैद्युत क्षेत्र है उसमें स्थित है, उस वैद्युत क्षेत्र के अभिलंबवत से अभिलंबवत दिशा में जो भी वैद्युत क्षेत्र होगा उसके अभिलंबवत दिशा में जो भी वैद्युत बल रेखाएं गुजरेंगी ना, उनकी जो संख्या होगी उसको ही हम वैद्युत फ्लक्स कहेंगे। ठीक है बच्चों, अगर इसके मात्रक की बात करते हैं तो इसका मात्रक न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम होता है, या इसका मात्रक वोल्ट मीटर भी होता है, क्योंकि बच्चों कभी-कभी वोल्ट मीटर भी लिखा हो सकता है। अब न्यूटन को हम एन से डिनोट करते हैं, मीटर को एम से लिखते हैं, कूलाम को सी से लिखते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं और वोल्ट मीटर भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसकी परिभाषा और इसका मात्रक बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, बहुविकल्पी क्वेश्चन में एक नंबर में वैद्युत फ्लक्स का मात्रक पूछ लिया जाता है और ये दोनों मात्रक पूछे जाते हैं, तो इसीलिए दो मात्रक हैं, हमने दोनों मात्रक आपको बता दिए, ताकि हो सकता है आप ए वाले मात्रक हम आपको पढ़ा देते, ए वाला बोर्ड एग्जाम में आ जाता, फिर आप कंफ्यूज होते हैं, या आप ए पढ़ा देते ए वाला आता, तो आप दोनों पढ़ के जाएंगे। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक प्रोटॉन को दूसरे प्रोटॉन की ओर जाने पर निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए अगर एक प्रोटॉन है, अगर इसको दूसरे प्रोटॉन की ओर ले जाते हैं तो जो निकाय होगा उसकी वैद्युत स्थितिज ऊर्जा होगी, स्थितिज ऊर्जा को कहते हैं काइनेटिक एनर्जी, इसको के ई से डिनोट करते हैं, कितनी होती है एक बटे दो एम बी स्क्वायर, मैंने आपको पढ़ाया था। ठीक है, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए बच्चों, अगर एक फोटॉन को दूसरे फोटॉन की ओर ले जाने पर दोनों के बीच प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है, दोनों बल होंगे इनके। देखिए मान लीजिए हमारा जो एक परमाणु होता है उसके बीच में नाभिक होता है जिसमें न्यूट्रॉन रहते हैं और प्रोटॉन रहता है।
न्यूट्रॉन पर न्यूट्रल होता है, इस पर कोई चार्ज नहीं होता है, लेकिन प्रोटॉन पर कैसा होता है, पॉजिटिव चार्ज। अगर हम प्रो देखिए, अगर हम बात करते हैं पॉजिटिव और पॉजिटिव को जो हम पास ले आते हैं तो इनके बीच में प्रतिकर्षण वाले एक दूसरे से दूर जाने का प्रयास करते हैं, लेकिन वहीं अगर एक पॉजिटिव हो एक निगेटिव हो, एक दूसरे के पास चिपकने का कार्य करते हैं। इनके बीच में आकर्षण बल लगता है, इनके बीच में प्रतिकर्षण बल लगता है। तो देखिए अगर हम दो चीज़ें आप देखते हैं, मान लीजिए आपने चुंबक देखी होंगी, चुंबक के दो टुकड़े कर लीजिएगा और कभी-कभी वो चुंबक एकदम से चिपका लेगी अपने आप को, और कभी-कभी वो क्या करेगी, एक दूसरे को फेंक देती है कि नहीं हम नहीं चिपकेंगे। कह करती आप प्रैक्टिकल करके देख लेना, वो कब नहीं चिपकती, जब प्लस प्लस ध्रुव एक साइड में हो जाते हैं तब वो चिपकती नहीं है, जब वो प्लस प्लस एक तरफ और एक तरफ माइनस हो जाता है तो फटाक से चिपक जाती है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है आपको, ऐसे नहीं बता रहा हूँ, बोर्ड एग्जाम में आपके काम आएगी। ठीक है, तो इसीलिए क्या करता है, इनको प्रतिकर्षण बल जो होता है इसके विरुद्ध कार्य करना पड़ता है, जिससे निकाय की स्थिर ऊर्जा जो होती है बढ़ जाती है। क्या होती है, बढ़ जाती है। ठीक है, अब देखिए आवेशित कण के अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा घनत्व में संबंध क्या है, इसके बारे में आपको बताना है, और ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आता है। देखिए इसको समझिए पहले। देखिए आवेशित धारा घनत्व के लिए हमने आपको सूत्र पढ़ाया था, अगर हम चाहते तो परिभाषा लिखाते, परिभाषा बहुत लंबी हो जाती और ये क्वेश्चन पूरा लॉन्ग क्वेश्चन था। ठीक है, मैंने शॉर्ट करके लिख लिया है। और ये क्वेश्चन ज़्यादातर लघु उत्तरीय क्वेश्चन में पूछा जाता है दो से तीन नंबर में, और आता जरूर है, इसमें से कोई ना कोई चीज़ आएगी, अगर नहीं आएगा तो इससे न्यूमेरिकल फंस जाएंगे आपको। ठीक है, देखिए धारा घनत्व का अगर हम सूत्र बात करते हैं तो हमने आपको एक सिद्ध कराया था J equal to I A। ठीक है, लेकिन वहाँ पर धारा जो आती थी, धारा घनत्व को हम जे से डिनोट करते थे, वहाँ पर जब हम आई निकालते तो एक सूत्र आया था लास्ट में, सबसे ध्यान कीजिए जब हमने सबसे लास्ट में सिद्ध किया कि सबसे लास्ट में शुद्ध करके लाए थे, तब लास्ट में आया था I is equal to N E V D, N E A V D. ठीक है, अब हमने क्या किया था, जब आई का मान हमने इस वाले सूत्र में रखा था, आई की जगह पर ए पूरा मान रखा है, तो हमने क्या किया था, ए तो इसमें नीचे था तो ए से ए को काट दिया था, तो हमारा पास सूत्र जो फाइनली यानी कि लास्ट में आ गया था एन ई वी डी होता है, और जो बी डी है वही अनुगमन वेग है। ठीक है, तो इसीलिए धारा घनत्व तो ये हो गया जे, और बी डी हमने ले आए अनुगमन वेग, तो इसमें दोनों में संबंध हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, किरचॉफ का प्रथम नियम तथा दूसरा नियम किन भौतिक राशियों के संरक्षण पर आधारित है। और एक क्वेश्चन इसमें दो क्वेश्चन है, कभी-कभी प्रथम नियम पूछता है, कभी-कभी द्वितीय नियम पूछ लेता है और पूछ लेता है। देखिए कहता है किरचॉफ का प्रथम नियम तथा दूसरा नियम क्रमशः आवेश के संरक्षण तथा ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। यानी कि जो किरचॉफ का प्रथम नियम है वो आवेश के संरक्षण पर आधारित है, इसको संधि का नियम भी कहते थे हम लोग। और दूसरा नियम जो है ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है, जिसे हम बंद पास का नियम कहते थे।
संधि का नियम में हम क्या करते थे, सभी संधियों पर मिलने वाली सभी धाराओं का योगफल शून्य होता है। इस तरीके से हम इसको सिद्ध करते थे, इसकी डिफिनेशन लिखते थे। मैंने आपको पढ़ाया है, अगर आपने नहीं पढ़ा तो पढ़ लेना, नहीं पढ़ा है तो आप कॉलेज में जाते होगे अपने टीचर से पढ़ लेना, कोचिंग में जाते हो तो पढ़ लेना, लेकिन कहीं से भी बच्चों आपको एक क्वेश्चन जो है पढ़ लेना। किरचॉफ का नियम बिल्कुल फुल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ लेना। ये तो एक इसका डेमो था, लेकिन ये नियम बहुत ज़्यादा बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। बायोसेवर्ट का नियम हो गया, ये सारे नियम आपको पढ़ लेने। अब आता है चुंबकीय यामोत्तर की परिभाषा दीजिए। अब देखिए चुंबकीय यामोत्तर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, लेकिन ये थोड़ी डिफिनेशन इसकी टिपिकल होती है, हर जगह पर लॉजिक होता है, तो आप लोग याद कर लेंगे। देखिए क्या होता है, अगर किसी स्थान पर अपने गुरुत्व केंद्र से सफलतापूर्वक लटकाई गई चुंबक के, अगर मान लीजिए कोई स्थान है, आपने वहां पर उस किसी एक चुंबक ली और उसको गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्व केंद्र यानी कि गुरुत्व केंद्र हमारा धरती की तरफ है, उसको वहां पर स्वतंत्रतापूर्वक अगर आपने लटका दी, उसमें ना ही आपने इधर खींच रहे हैं ना उधर खींच रहे हैं, आपने लटका दी, लटकी है, ठीक है। तो लटकने के बाद जब हम लटका देंगे तो चुंबकीय अक्ष से जो भी गुजरने वाले गुजरने वाले ऊर्ध्वाधर तल को, जो उसका ऊर्ध्वाधर तल होगा, उसको ऊर्ध्वाधर जो तल होगा उसी को चुंबकीय यामोत्तर हम कहते हैं, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट देखिए, लास्ट है, चुंबकीय फ्लक्स से आप क्या समझते हैं। अभी हमने वैद्युत फ्लक्स की बात की थी, अब हम बात कर रहे हैं चुंबकीय फ्लक्स की। देखिए बच्चों चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्स से आप क्या समझते हो, ठीक है। किसी सतह के अभिलंबवत गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को, वैद्युत बल रेखाएं की जो संख्या होती है उसी को उस सतह के संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। समझिए फिर एक बार, किसी सतह से गुजरने वाली अभिलंबवत या किसी सतह से अभिलंबवत गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को ही हम चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। आप इसको संबंध चुंबकीय सतह के संबंध काट दीजिए तब भी कोई दिक्कत नहीं है। किसी सतह के अभिलंबवत गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या को ही हम चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। इसे हम फाई से प्रदर्शित करते हैं, इसका सिंबल होता है, इसे पढ़ते हैं बच्चों फाई। क्या पढ़ते हैं? फाई, ठीक है। और इसका मात्रक की अगर हम बात करें तो इसका मात्रक होता है वेबर। क्या होता है बच्चों? वेबर। याद रखोगे इसका मात्रक क्या होता है? वेबर। और एक क्वेश्चन जो है बोर्ड एग्जाम में आता है। तो बच्चों ये थे टॉप सेवन क्वेश्चंस जो मैंने आपको समझा दिए। ये सात क्वेश्चन हैं जो आपको तैयार कर लेना है और बोर्ड एग्जाम में तैयार करके जाना है। आपको लग रहा होगा पढ़ने के बाद कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप मॉडल पेपर को उठाना, अगर आप लोग पेयर अनसॉल्व वगैरह सॉल्व करते होंगे तो वहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलते होंगे, ठीक है। तो आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। अगर कोई भी डाउट होता है, कोई भी क्वेश्चन होता है, कोई भी क्यूरी होती है आपको, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में तुरंत कमेंट करिए, हम उसका जवाब आपको सोल्यूशन सहित प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है बच्चों। तो आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।